Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए समझ लेते हैं एक छोटा सा और बेसिक सा टॉपिक Urdu Grammar का, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब छोटा पैकेट में बड़ा धमाका है, इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन लगभग हर एग्जाम में पूछा ही जाता है। उस टॉपिक का नाम है मुतज़ाद और मुतरादिफ। मुतज़ाद को ज़िद भी बोलते हैं। अब देखिए मुतज़ाद किसे कहते हैं, यानी कि ज़िद। मुतज़ाद का मतलब समझिए उल्टा या फिर विपरीत शब्द, उल्टा। ठीक है, इसको आप लोग हिंदी इंग्लिश में ज़रूर पढ़े होंगे। हिंदी में बोलते हैं इसको विपरीतार्थक शब्द, यानी कि वह शब्द जिसका अर्थ दूसरे शब्द के विपरीत हो, उल्टा हो, उस शब्द को बोलते हैं विपरीतार्थक शब्द। मुतज़ाद को इंग्लिश में बोलते हैं एंटोनिम, और एंटोनिम को भी आप लोग याद किए होंगे, the word that means opposite of another word that is called antonym. उसी को उर्दू में बोला जाता है मुतज़ाद या फिर ज़िद। देखिए, वह लफ्ज़ वह लफ्ज़ जिसका अर्थ, जिसका मतलब, जिसका मानी दूसरे लफ्ज़ के विपरीत हो, उल्टा हो, उस लफ्ज़ को बोलते हैं मुतज़ाद यानी कि ज़िद। जैसे कि मैं बोलूँ दुख का उल्टा क्या होगा तो सुख, दिन का उल्टा क्या होगा रात, आज का उल्टा क्या होगा कल। तो यहाँ पर दुख का उल्टा सुख, यानी कि दुख का विपरीतार्थक शब्द सुख है। दुख का Antonym kya hai, सुख है। उसी तरह उर्दू में दुख का मुतज़ाद सुख है, दुख का ज़िद क्या है, सुख है। ठीक है, तो उल्टे शब्द को क्या बोलते हैं, उल्टे अर्थ रखने वाले शब्द को बोलते हैं मुतज़ाद या फिर ज़िद। ठीक है, क्लियर बात। यहाँ पर मैं कुछ शब्द को लिख दी हूँ जो कि मुतज़ाद हैं एक दूसरे के। ठीक है, अब देखिए एग्ज़ाम में कैसे क्वेश्चन पूछेगा, दस पाँच लफ्ज़ दे देगा और बोलेगा कि मंदरजा ज़ैल अल्फाजों का ज़िद बनाएं या फिर मुतज़ाद बनाएं। ठीक है, तो आप लोगों को बनाना होगा, तो आप लोग सिंपली बना सकते हैं ना। देखिए मैं यहाँ पर कुछ वर्ड्स को लिख दी हूँ। उठना का क्या होगा, बैठना। उठना का मुतज़ाद बैठना, अपना का मुतज़ाद या फिर ज़िद गैर या बेगाना, आगाज़ का अंजाम, अव्वल का आखिर, आका का ग़ुलाम, आका का उल्टा ग़ुलाम, बहादुर का उल्टा डरपोक, शराफत का उल्टा शरारत, नशीब का उल्टा फ़िराज़, आज का तो कल। ठीक है, ये क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। क्या है, अपोजिट वर्ड है, इसीलिए इसको क्या बोलेंगे, मुतज़ाद। क्लियर हो गई बात। अब ज़रा आगे समझिए कि मुतरादिफ किसे कहते हैं। मुतरादिफ मतलब समझिए समान अर्थ रखने वाले लफ्ज़ को मुतरादिफ बोलते हैं। मुतरादिफ को हिंदी में आप लोग याद किए होंगे पर्यायवाची शब्द, यानी कि वह शब्द जिसका अर्थ दूसरे शब्द के क्या हो, बिल्कुल समान हो, उसे बोलते हैं पर्यायवाची शब्द। मुतरादिफ को इंग्लिश में बोलते हैं Synonym, यानी कि Synonym को आप लोग याद किए होंगे, the word that has same meaning of another word that is called synonym. उसी को उर्दू में बोलते हैं मुतरादिफ, यानी कि वह लफ्ज़, वह वर्ड जिसका अर्थ, जिसका मतलब, जिसका मानी दूसरे लफ्ज़ के बिल्कुल समान हो, उसे क्या कहते हैं, मुतरादिफ कहते हैं। जैसे कि दुख का दुख का बिल्कुल समान, दुख का Synonym या फिर दुख का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तकलीफ़। तकलीफ़ होता है ना, तो दुख का मुतरादिफ क्या है? तकलीफ़। यानी कि अगर मैं बोलूँ कि मुझे दुख है तभी भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि हाँ परेशानी है कोई। अगर मैं बोलूँ कि तकलीफ़ है मुझे कोई, तो आप लोग समझ जाएंगे कि हाँ तभी भी कोई परेशानी है। मतलब दुख और तकलीफ़ दोनों का अर्थ, दोनों का मतलब, दोनों का मानी बिल्कुल समान है, इसीलिए ये दोनों आपस में क्या है? मुतरादिफ है। तो दुख का मुतरादिफ सुख, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कुछ लफ्ज़ों को लिख दी हूँ जो कि क्या है? मुतरादिफ है। और एग्ज़ाम में आप लोगों को इसी तरह पूछेगा कि मंदरजा ज़ैल अल्फाज़ों का मुतरादिफ बनाएं, ठीक है, यानी कि निम्नलिखित अल्फाज़ों का मुतरादिफ बनाएं, ठीक है, यानी कि समान लफ्ज़ को लिखें, समान अर्थ रखने वाले लफ्ज़ को, तो आप लोगों को बनाना पड़ेगा सिंपल। तो देखिए यहाँ पर कुछ लफ्ज़ को मैं लिख दी हूँ। इंतकाल का रुहलत या फिर मौत होता है, ठीक है। इंतकाल का भी मतलब कोई इंसान क्या है जिसकी मृत्यु हो गई है उसका मतलब इंतकाल हो गया है, या फिर रुहलत पा गई है, या फिर मौत आ गया है, ठीक है, बात एक ही है। धोखा का फरेब, धोखा का मतलब भी किसी ने धोखा दिया है, फरेब का मतलब भी किसी ने धोखा किया है, ठीक है। ऊंचा का बुलंद, अच्छा का भला या फिर बेहतर या फिर ठीक, ये तीनों का मतलब अर्थ क्या है? एक ही है। इरादा का नियत, उम्मीद का आस, अल्लाह का खुदा, रब, कुछ भी बोलिए, अल्लाह को हम लोग कभी कभी खुदा भी बोलते हैं, रब भी बोलते हैं, लेकिन तीनों का मतलब क्या है? एक ही है, ठीक है। ठिकाना का मंजिल या फिर घर, ठीक है। जज जज्बा का जोश, ठीक है। तमन्ना का ख्वाहिश, आरज़ू, ठीक है। खौफ का डर, दुबला का पतला। अब आप लोग दुबला पतला उल्टा मत समझ लीजिएगा, दुबला पतला का मतलब एक ही होता है, मतलब कोई चीज़ पतली है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। मुतज़ाद और मुतरादिफ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए। अब लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो समझ में आ गया यहाँ तक। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, और इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है तो आप लोगों को उसको छोड़ कर नहीं आना है, उसको बना कर आना है, ठीक है। मैं जो कुछ भी समझा रही हूँ अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक सबसे पहले पहुँचेगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।